आज मैं आप सभी के साथ सेयर करने जा रही है बिल्कुल ही होटल के तरीका से पनीर का सब्जी और इसके साथ मैं बनाऊंगी तंदूरी रोटी तो बहुत ही असान तरीका से बन जाता है फ्रेंट्स और खाने में बहुत ज़्यादा ही स्वाधिश्ट लगता है तो एक वार को घर पर ज़रू ट्राइं कीजिएगा अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए मैं रेस्पी को सुरू करती हूं तंदूरी रोटी बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है पांसोगरा माता और इसमें मैंने और 2 बर्आ चमच मैंने इसमें तेल डाला है सभी को मैं अच्छे से मिला लेती हूं तो यहां पर मैंने आटे में अच्छे से पर प्याज लिया है, 8-7 मैंने इसमें काजू लिया है, और यहां पर 25 मैंने लजुन का कली लिया है, पैन में मैंने करम Kathleen Pani रखा है, अवेकर करके इसमें मैं सभी को डाल देती हूँ और इसमें मैंने ख़़ा दनिया 2 चंच डाला है, और 3 मैं दर रहे हूँ अगर आप इस तरह से ग्रेवी तयार करेंगे फ्रेंस तो खाने में पनीर के सब्जी में बहुत ही जादा टेस्टी लगता है तो यहाँ पर पांच मिनट हो गया और यह देखे अच्छे से यह पॉयल हो गया है तो मैं गयस को बन कर देती हूँ और इसे डरेक्ट मिक्सिजार में मैं निकाल देती हूँ ठंडा हो जाएगा तो इसे मैं पिस लूँगी यहाँ पर बिल्कुल ठंडा हो गया तो मैं इसे पिस लेती हूँ तो यह देखे मैंने यहाँ पर पिसके टेटी कर लिया तो यहाँ पर मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर और इसमें थोड़ा सा मैंने हल्दी पौडर डाला है थोड़ा सा मैंने इसमें कस्मीरी लालमिच के पौडर डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है दो चमच मैं इसमें दही डालूंगी और अच्छे से सभी को मैं मिल दालेती हूं तो यहाँ मैंने इपैन गया है दो बरी चमच मैंने इसमे तेल डाला है और इसमे पनीर कुम होब आफ़ा है करेंदी हो दो यहांं पर मैंने डीम गया है तो मैं इसे निकाल ले यहां पर मैंने सेमी पेन रखा है दो चमच मैंने इसमें घीन डाला है और दो पर चमच मैं इसमें तेल डालूंगी आप चाहे तो इसमें बटर भी डाल सकते हैं तो यह गरम हो गया है मैं इसमें डालूंगी छोटा चमच जीरा अब मैं इसमें डालूंगी खरा गरम मसाला त पेस्ट को इसको मैंने डाल दिया है और इसे दो मिनट के लिए मिला लेती हूँ तो यहां पर दो मिनट हो गया है तो इसे दो मिनट के लिए और धकन से मैंने डग दिया है तो यह अच्छे से भूंजा गया है तो मैं इसमें डालूंगी सुखा मसाला एक चमच मैंने हल्दी पॉर्डर डाला है एक चमच मैंने इसमें कस्मीरे लालमीच का पॉर्डर डाला है और स्वादुनिशार मैंने इसमें नमक डाला है सभी को मैं अच्छे से मिला लेती हूँ एक मिनट के लिए मैंने मसालों को भी मिला कर अच्छे से भूंज लिया है थोड़ा सा मैंने यहां क म演ों भॉनीर को ड़ालय है मैं इस अच्छे से मिला लेती हु गोरकर फॉर्प है बिल्कुल ही एकती हो अथ कर दिती हु बॉस्ट करके कंग में तेर में तूरी झीजात्य है कि और ब aircraft उक्राइब कर दूदी यस था न क में र्लकुल आट नहीं distraction तिसे एक बार अच्छे से मसल लेती हूँ, यहाँ पर मैं रोटी का जो साज का गोला बनाती हूँ, उससे थोड़ा सा मैंने इसे बड़ा ही रखा है, और इसे मैं बेल लेती हूँ, तो रोटी जो नॉर्मल जो बेलते हैं, उसे थोड़ा से इसे मोटा ही में रखूंगी ये देखिए बिल्कुल इस तरह से यहाँ पर तवे पर मैंने डाल दिया है और इसे थोड़ा से हाँ से इस तरह से प्रेस कर लेती हूँ गैस पर मैं सेख लेती हूँ तो दोनों सेट मैंने लटक लटक के सेख लिया है और ये बिलकुल रेटी हो गया है मैं इसे निकाल लेती हूँ और इसी तरह से सारे बना लूँगी यहाँ पर पनीर के सबची गरम-गरम तंदूरी रोटी के साथ सब किया है तो मैंने रोटी पर थोड़ा सा घी लगा दिया आप चाहिए इस पर बटर भी लगा के खा सकते है तो एक बार मेरे तरीके से फ्रेंस घर पर ये रेश्पी को ट्राइ किजिएगा आपको बहुत पसंद आएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को स स्क्राइब करना ना भूले फिर मैं मिलूंगे नहीं रेश्पी किसा तब तक के लिए